सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं अनिल चाणक्य नीति यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के सेशन के अंदर हम पढ़ने वाले हैं Haryana gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो प्लीज़ आज के सेशन को आप स्किप न करें, पूरा देखिएगा। बिना देरी के हम आज के सेशन को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का आपकी स्क्रीन पर रहा, एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म कहाँ स्थित है? तो एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म हरियाणा में कहाँ पर बनाया गया है? हिसार के अंदर। हिसार के अंदर एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म बनाया गया है। अच्छी क्वालिटी के क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो प्लीज़ इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारे लेटेस्ट सेशन को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू नहर किस नहर से निकलती है? भाखड़ा नहर से। भाखड़ा नहर से जवाहरलाल नेहरू नहर को निकाला गया है। तो ये काफ़ी बार एग्जामों की दृष्टि से very very most important question हो जाते हैं, क्योंकि ईजी से ईजी क्वेश्चन Haryana gk का एग्जाम में बहुत अहमियत रखता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग गुरु रामदेव के गुरु कौन है? तो योग गुरु रामदेव के गुरु कौन है? आप सभी को याद भी होगा, आचार्य बलदेव सिंह योग गुरु रामदेव के गुरु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, हरियाणवी रामायण किसने लिखी थी? हरियाणवी रामायण को किसने लिखा है? खुदा बख्श अहमद ने। खुदा बख्श अहमद ने हरियाणवी रामायण को लिखा है। इनको आप अच्छी तरीके से याद कीजिए। अगर आपने पहले किए तो आपका अच्छा रिवीजन होने वाला है। सेशन आपने पूरा देखना है। अगर आप पहली बार करें तो इस सेशन के माध्यम से आपको अच्छी तरीके से ये सभी क्वेश्चन याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में सैनिटरी उद्योग के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो सैनिटरी उद्योग के लिए कौन सा स्थान फेमस है? बहादुरगढ़ का स्थान प्रसिद्ध रहेगा। आपकी स्क्रीन पे आंसर है, बहादुरगढ़ सैनिटरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के कालिदास कौन कहलाते हैं? तो हरियाणा के कालिदास कौन कहलाते हैं? पंडित लक्ष्मी चंद। और एक पंडित दीपचंद को भी हरियाणा का कालिदास कहा जाता है। ये ऑप्शन पे डिपेंड करता है, आप ऑप्शन देख के टिक कीजिएगा, दोनों सही हो सकते हैं। हरियाणा के कालिदास कौन कहलाते हैं? पंडित लक्ष्मी चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर, वर्धन वंश की स्थापना किसने की थी? तो वर्धन वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यभूति ने। पुष्यभूति ने वर्धन वंश की स्थापना की थी। ये नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं आपकी स्क्रीन पे जो तीस तीसवें सूरजकुंड मेले दो हज़ार सोलह के सहभागी देश कौन से थे? यानी जो तीसवां सूरजकुंड मेला लगता है दो हज़ार सोलह के अंदर लगा, उसके अंदर सहभागी देश कौन कौन से थे? चीन और जापान। ये पिछले करंट का क्वेश्चन है, ये पीछे एग्जाम में पूछा गया। और आगामी जो करंट है उसको आप अच्छी तरीके से याद कीजिएगा। तीसवें सूरजकुंड मेले के अंदर दो देश थे सहभागी, चीन और जापान। ये क्योंकि कई बार Haryana gk के पिछले क्वेश्चन जो करंट के वो भी पुट कर दिए जाते हैं एग्जाम में, तो इसलिए यहाँ पे दिया गया है, इसको आप याद कर लीजिएगा। तीसवें सूरजकुंड मेला दो हज़ार सोलह के सहभागी देश चीन और जापान है। नेक्स्ट पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मुनिगीपा मुनिगीपा धाम किस जिले में है? तो मुनिगीपा धाम किस जिले के अंदर बनाया गया है? तोशाम भिवानी। तोशाम और भिवानी के अंदर मुनिगीपा मुनिगीपा धाम बनाया गया है। ये दो जिलों के अंदर आता है। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है पृथ्वीराज रासो किसने लिखी थी? काफ़ी बार एग्जाम में देते हैं ये क्वेश्चन कि पृथ्वीराज रासो किसने लिखी है? चंद्रबरदाई ने। इजी क्वेश्चन है, एक नंबर एग्जाम में पक्का करके जाइएगा यहाँ से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, हरियाणा की दूसरी भाषा का दर्जा किसे दिया गया है? पंजाबी भाषा को। यानी हरियाणा की दूसरी भाषा कौन सी है? द्वितीय भाषा पंजाबी। और जो पहली भाषा है उसको कमेंट में आप सभी बताइएगा हरियाणा की पहली भाषा कौन सी है। द्वितीय भाषा आपके सामने है पंजाबी। नेक्स्ट पढ़ते हैं, हरियाणवी बोली का विकास किस बोली से हुआ है? जो हमारी हरियाणवी बोली है जिसको हम खड़ी बोली के नाम से जानते हैं, हरियाणवी बोली का विकास किस बोली से हुआ है? कोरवी। कोरवी बोली से हरियाणवी बोली का विकास हुआ है। नेक्स्ट पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव मंदिर शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध बागोत शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध बागोत किस जिले में है? तो बागोत किस जिले के अंदर आएगा? महेंद्रगढ़ के अंदर। शिव मंदिर है जो प्रसिद्ध बागोत का, वो महेंद्रगढ़ के अंदर बनाया गया है। नेक्स्ट पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा हरियाणा के कितने स्मारकों स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है? यानी स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व दिया गया, कितने हैं जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने उनको अपना राष्ट्रीय महत्व दिया है? चौबीस। ये अच्छी तरीके से याद करें, चौबीस राष्ट्रीय स्मारक यानी हैं जो जिनको राष्ट्रीय सॉरी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया या उनको घोषित किया है। नेक्स्ट पढ़ेंगे, अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में आरंभ की गई स्वाधार गृह योजना का संबंध किससे है? अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में आरंभ की गई एक ऐसी योजना जो स्वाधार योजना के स्वाधार गृह योजना के नाम से जानी गई, उसका संबंध किससे है? महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा से। इसका मतलब किससे रहेगा? इसका संबंध किससे रहेगा? महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा, एक ऐसी योजना स्वाधार गृह योजना। तो नेक्स्ट पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, सखी योजना जो महिलाओं और बाल विकास विभाग द्वारा शुरू की गई का संबंध किससे है?
पीड़ित महिलाओं से। सखी योजना किसके लिए चलाई गई है? पीड़ित महिलाओं के लिए। सखी योजना जो महिला और बाल विकास विभाग द्वारा चलाई गई है उसका संबंध रहेगा पीड़ित महिलाओं से। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, नाडा साहब यानी नाडा साहिब गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? तो नाडा साहिब गुरुद्वारा कहाँ पर बनाया गया है? पंचकूला के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, फिल्म अभिनेता मनोज कुमार का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? कैथल से। तो दोस्तों आज हमने ये अठारह क्वेश्चन किए हैं। आज के सेशन में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा। जल्दी हम आपके बीच में अगला सेशन लेके आएंगे। तब तक दोस्तों thanks for watching. Jai Hind Jai Bharat.